class में सबसे पहले हम लोग करेंगे Current Affairs और GK के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस का revision, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। परम पोरुल सुपर कंप्यूटर का उद्घाटन अभी हाल ही में किस संस्थान में किया गया? तो परम पोरुल कहाँ पे स्टार्ट किया गया? तो ये हुआ आपके एनआईटी तिरुचिरापल्ली में। ओके, अगला हमारा है परम अनंत सुपर कंप्यूटर और इसको हाल ही में कहाँ पर स्थापित किया गया? तो परम अनंत को स्थापित किया गया है आईआईटी गांधीनगर में। ये ये दोनों आपके अभी मई माह में स्थापित किए गए, तो याद रखना परम पोरुल कहाँ पे? एनआईटी तिरुचिरापल्ली और परम अनंत को कहाँ पे स्थापित किया गया? तो ये आईआईटी गांधीनगर में। इसके बाद अगला है हमारा परम गंगा सुपर कंप्यूटर, तो इसको जो है अभी हाल ही में स्थापित कहाँ पे किया गया? तो आईआईटी रुड़की में। इसके अलावा परम शक्ति सुपर कंप्यूटर को हाल ही में कहाँ पे स्थापित किया गया? तो ये है आपका IIT Kharagpur. Param Pravega super computer को भी हाल ही में कहाँ पे स्थापित किया गया? तो ये सभी आपके current के क्वेश्चंस हैं, ये आपको याद होने चाहिए। तो परम प्रवेगा को स्थापित किया गया आईआईएससी बेंगलुरु में। इसके बाद अगला है हमारा हाल ही में 5G test band का शुभारंभ किया गया। तो 5G test band जो है ये परियोजना किस संस्थान के नेतृत्व में विकसित की गई है? तो ये आपकी 5G जो है जो टेस्ट बैंड अभी किया गया है इसका शुभारंभ इस, इसको जो है आईआईटी मद्रास के नेतृत्व में जो है इसका विकास किया गया है, ये भी आप याद रखना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ब्लॉकचेन आधारित डिजिटल डिग्री का शुभारंभ कहाँ से किया? तो ब्लॉकचेन आधारित डिजिटल डिग्री इसका प्रारंभ किया गया कहाँ से? आईआईटी कानपुर से। विकलांगों के कौशल विकास और नौकरी खोजने के लिए स्वराज बिल्टी पोर्टल का शुभारंभ कहाँ से किया गया? तो विकलांगों के कौशल विकास करने के लिए और बाद में उनको नौकरी खोजने के लिए स्वराज बिल्टी पोर्टल बनाया किसने? आईआईटी हैदराबाद ने। अगला हमारा है भारत का प्रथम सुपर कंप्यूटर का क्या नाम है? तो भारत का जो प्रथम सुपर कंप्यूटर है वो है परम 8000 और भारत के सुपर कंप्यूटर का निर्माण जो है किस संस्था के द्वारा किया जा रहा है? तो जो आपका सुपर कंप्यूटर भारत में बनते हैं इसका निर्माण किया जाता है सी डैक संस्था के द्वारा, जो कि कहाँ पे स्थित है? तो ये पुणे में स्थित है। भारत के में जो है सुपर कंप्यूटर के जनक किसे कहा जाता है? तो भारत में जो है सुपर कंप्यूटर के जनक कहे जाते हैं विजय पी भटकर। इसके अलावा अगर आपसे पूछ लिया जाए कि विश्व में सुपर कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है, तो विश्व में सुपर कंप्यूटर के जनक हैं आपके सेमोर क्रे। ओके, और आपका अगला है हमारा वर्तमान में विश्व का सर्वाधिक तेज सुपर कंप्यूटर कौन सा बन गया है? तो ये भी आपका एकदम लेटेस्ट current का क्वेश्चन है, याद रखिएगा। फ्रंटियर नाम है इसका, ठीक है। तो विश्व का सर्वाधिक तेज सुपर कंप्यूटर कौन बन गया है? फ्रंटियर। और दूसरे नंबर पे अब कौन हो गया है? तो आपने पहले पढ़ा होगा फुगाकू जो है सबसे तेज कंप्यूटर था, ठीक है। अब फुगाकू किस नंबर पे हो गया? अब फुगाकू दूसरे नंबर पे हो गया, क्योंकि पहले नंबर पे अब कौन सा हो गया है? फ्रंटियर, जो कि कहाँ का सुपर कंप्यूटर है? अमेरिका का। विश्व में वर्तमान में भारत का सर्वाधिक तेज सुपर कंप्यूटर कौन सा है? तो अगर भारत की बात की जाए तो भारत का जो सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है वो है आपका परम सिद्धि एआई। और विश्व में इसका स्थान क्या है? तो विश्व में ये 111 ग्यारहवें स्थान पर स्थित है, ठीक है ना। पहले नंबर पे आपका फ्रंटियर अमेरिका, दूसरे पे फुगाकू, और भारत का जो है कौन सा स्थान है परम सिद्धि एआई का एक सौ ग्यारहवां स्थान। अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि अभी हाल ही में सीमोर्ग नाम का सुपर कंप्यूटर किस देश के द्वारा प्रारंभ किया गया, तो इसको आप लोग कमेंट करके बताना, सीमोर्ग, ठीक है। अभी पिछले पाँच छः महीने पहले इसको स्टार्ट किया गया था, किस देश के द्वारा प्रारंभ किया गया वो आप कमेंट करके बताएंगे। तो welcome to exam Sahpathi. आज लोग देख रहे हैं डेली घटना चक्र और samasamayiki saar की class को। इसमें हम लोग Current Affairs और GK का revision करते हैं। अगर आप यहाँ पे पहली बार आए हैं तो यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा Telegram पे, Instagram पे और Facebook पे हमें Follow कर सकते हैं। तो आइए कंटिन्यू करते हैं आज की class को और देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण अधिनियम को। तो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम ये कब आया था? तो ये आया था उन्नीस सौ बहत्तर में। ये आपका वन्य जीव संरक्षण अधिनियम है। इसके अलावा अगर आपसे पूछ लिया जाए कि वन संरक्षण अधिनियम कब होता है, तो वन संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ अस्सी में आया था, ठीक है। तो वन्य जीव उन्नीस सौ बहत्तर और वन संरक्षण कब? उन्नीस सौ अस्सी में। जल प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम कब आया था? तो जल प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम आया था उन्नीस सौ चौहत्तर में। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि वायु प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम कब आया था, तो ये आया था उन्नीस सौ इक्यासी में, ठीक है। तो जल प्रदूषण जो है नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर और वायु प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम कब? उन्नीस सौ इक्यासी में। इसके अलावा अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सूचना का अधिकार यानी कि जो है आपका आरटीआई जो है एक्ट कब आया था, तो आरटीआई एक्ट आया था दो हज़ार पाँच में। और शिक्षा का अधिकार क्या है? आरटीई, ठीक है। आरटीआई का मतलब राइट टू इन्फॉर्मेशन दो हज़ार पाँच में, और शिक्षा का अधिकार राइट टू एजुकेशन ये कब आया था? तो ये आया था दो हज़ार नौ में। पोस्को अधिनियम ये कब आया था? तो पोस्को अधिनियम आया था आपका दो हज़ार बारह में। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि लोकपाल के लिए अधिनियम कब आया था, तो लोकपाल और लोकायुक्त अधिनियम आया था कब? दो हज़ार तेरह में, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी विश्व खुशहाली सूचकांक दो हज़ार बाईस में भारत की रैंक क्या है? तो अभी हाल ही में जो है विश्व खुशहाली सूचकांक जारी की गई थी, तो इसमें भारत की रैंक क्या है? तो भारत इसमें एक सौ छत्तीसवें नंबर पे है, ठीक है, वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में। और कौन जारी करता है? तो ये भी इंपॉर्टेंट है, तो संयुक्त राष्ट्र जिसको जारी जारी करता है। तो वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में प्रथम स्थान पे कौन है? तो प्रथम स्थान पे है आपका फिनलैंड। रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स एक संस्था है जिसके द्वारा जारी की जाती है press freedom index. Press freedom index दो हज़ार बाईस में जो है भारत की रैंक क्या है? तो भारत इसमें जो है एक सौ पचासवें स्थान पे है। और प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में पहले नंबर पे कौन है? तो ये है आपका नॉर्वे देश। अब देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण योजनाओं को के बारे में जो अभी हाल ही के महीनों में स्टार्ट की गई हैं। तो पहला है हमारा मुख्यमंत्री मितान योजना। मुख्यमंत्री मितान योजना किस राज्य की है? तो ये छत्तीसगढ़ की है। इसमें सौ सरकारी सेवाओं को लोगों तक, उनके घर तक पहुंचाने के लिए इसको प्रारंभ किया गया मुख्यमंत्री मितान योजना। जीवला योजना कहाँ की योजना है? तो जीवला योजना में क्या है, ये महाराष्ट्र सरकार की योजना है। इसमें जेल में जो कैदी बंद हैं उनको पचास हज़ार रुपये तक जो है ऋण उपलब्ध कराने के लिए ये योजना प्रारंभ की गई है। जीन बैंक परियोजना आपके पशुओं को और फसलों की जो है जीन को सुरक्षित करने के लिए महाराष्ट्र सरकार ने जो है जीन बैंक परियोजना स्टार्ट की है। ई अधिगम योजना किस सरकार की है? तो ई अधिगम योजना हरियाणा सरकार की है। इसमें जो है बच्चों को टैबलेट और स्मार्टफोन वितरण से संबंधित योजना है ई अधिगम योजना हरियाणा सरकार की।
लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 जो है, ये योजना किस सरकार की है? तो ये मध्य प्रदेश सरकार की है। यानी कि ग्रेजुएशन में प्रवेश के पहले ईयर में अगर बच्ची प्रवेश लेती है तो उसको बारह हज़ार पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे। फिर जब वो पास हो जाएगी तब उसको बारह हज़ार पाँच सौ रुपये और दिए जाएंगे, ताकि वो अपना ग्रेजुएशन तक कंप्लीट कर सके अपनी पढ़ाई। नेक्स्ट हमारा है चारा बिजाई योजना। चारा बिजाई योजना अभी हाल ही में किसके द्वारा प्रारंभ की गई? हरियाणा सरकार के द्वारा। और इसमें क्या है कि एक एकड़ तक जो है ज़मीन में अगर चारा आप उगा करके गौशालाओं में देते हैं तो आपको एक एकड़ के लिए दस हज़ार रुपये प्रदान किए जाएंगे, ठीक है ना। तो गौशालाओं में चारा आपूर्ति के लिए आपकी चारा बिजाई योजना किसने प्रारंभ की? हरियाणा सरकार ने। इस्माइल योजना किसके लिए है? तो इस्माइल योजना किसके द्वारा प्रारंभ की गई? तो ये प्रारंभ की गई केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा। जो आपके ट्रांसजेंडर समुदाय हैं और जो सड़क पे भीख मांगते हैं बच्चे, उनके लिए प्रारंभ की गई है इस्माइल योजना। मुख्यमंत्री चाय श्रमिक कल्याण प्रकल्प योजना किस राज्य ने प्रारंभ की? तो इसे प्रारंभ किया है त्रिपुरा राज्य ने। चाय के जो श्रमिकों हैं उनके लिए जो है, उनके कल्याण के लिए आपका मुख्यमंत्री चाय श्रमिक कल्याण प्रकल्प योजना प्रारंभ की गई। डॉक्टर अंबेडकर उत्कृष्टता केंद्र योजना, ये क्या है? केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा प्रारंभ किया गया। और कहाँ पे इसको प्रारंभ किया गया? तो बीएचयू वाराणसी में इसको प्रारंभ किया गया। और डॉक्टर अंबेडकर उत्कृष्टता केंद्र योजना में क्या होगा? तो आपके जो अनुसूचित जाति के बच्चे हैं उनको जो है निःशुल्क आपका किस यूपीएससी की तैयारी यानी कि लोक सेवाओं की तैयारी करने के लिए इसको प्रारंभ किया गया है। कहाँ से? बीएचयू वाराणसी से डॉक्टर अंबेडकर उत्कृष्टता केंद्र योजना, ठीक है। अगला है हमारा अग्निपथ प्रवेश योजना। तो ये भारतीय सेना के द्वारा प्रारंभ किया गया है। भारतीय सेना में प्रवेश करने के लिए अग्निपथ प्रवेश योजना प्रारंभ की गई है। नेक्स्ट हमारा है हिम प्रहरी योजना। हिम प्रहरी योजना उत्तराखंड सरकार के द्वारा प्रारंभ की गई। जो आपके सीमावर्ती इलाके हैं वहाँ पर युवाओं को और पूर्व सैनिकों को बसाने के लिए, ताकि सीमाओं की सुरक्षा सुनिश्चित हो सके, उसके लिए हिम प्रहरी योजना उत्तराखंड सरकार ने प्रारंभ किया है। अगला हमारा है भारतीय रेलवे का 100 प्रतिशत विद्युतीकृत करने का लक्ष्य कब तक रखा गया है? तो भारतीय रेलवे कब तक अपना 100 परसेंट विद्युतीकृत करने का लक्ष्य रखा है? तो ये रखा है दिसंबर 2023 तक, ठीक है। और भारतीय रेलवे द्वारा शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य कब तक रखा गया? तो शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य रखा गया है 2030 तक। भारत सरकार द्वारा मलेरिया उन्मूलन का लक्ष्य कब तक रखा गया है? यानी कि मलेरिया को समाप्त करने का लक्ष्य ये भी आपका 2030 तक है, ठीक है ना। और भारत सरकार द्वारा टीबी उन्मूलन का लक्ष्य कब तक रखा गया है? तो टीबी उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया है आपके 2025 तक। अब देखते हैं कुछ जो है महत्वपूर्ण जो प्रतिमाएं स्थापित हुई थी उनके बारे में। तो अभी कुछ पिछले किस, किसी exam में आपसे पूछ लिया गया था कि शंकराचार्य की 12 फीट की प्रतिमा का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर किया था? तो ये किया था केदारनाथ उत्तराखंड में, ठीक है ना। तो अभी जो है जब आपके केदारनाथ की यात्रा पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे तो वहाँ पर शंकराचार्य की प्रतिमा का उद्घाटन किया था, जो कि 12 फीट ऊंची प्रतिमा थी केदारनाथ उत्तराखंड में। जबकि रामानुजाचार्य की 216 फीट की प्रतिमा का अनावरण अभी हाल ही में किया गया, जिसको हम लोग किस नाम से जानते हैं? स्टैचू ऑफ इक्वलिटी के नाम से जानते हैं। और ये कहाँ पे स्थापित है? तो ये हैदराबाद तेलंगाना में इसका उद्घाटन किया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा।
ठीक है, तो स्टैचू ऑफ इक्वलिटी में किसकी प्रतिमा है? रामानुजाचार्य की, और इनकी एक हज़ारवीं जयंती पर इसको जो है स्थापित किया गया है और इसकी ऊंचाई कितनी है? 216 फीट। नेक्स्ट हमारा है सरदार वल्लभ भाई पटेल की पाँच सौ सत्तानवे फीट की जो है प्रतिमा है, जिसको हम लोग किस नाम से जानते हैं? स्टैचू ऑफ यूनिटी के नाम से। और ये कहाँ पे स्थापित है? तो ये आपके केवड़िया गुजरात में स्थापित है। अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि ये आपके स्टैचू ऑफ यूनिटी के जो है वो वास्तुकार थे, यानी कि इस, इस मूर्ति को जो है किसने बनाया था, उनका नाम क्या है, तो आप लोग कमेंट करके बताएं अगर आपको पता हो तो। अगला हमारा है जैनाचार्य विजय वल्लभ की एक सौ इक्यावन इंच, मतलब लगभग पाँच फीट की मूर्ति की बात हो रही है, एक सौ इक्यावन इंच की है ये, जिसको हम लोग स्टैचू ऑफ पीस के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। और ये कहाँ पे स्थापित की गई? तो ये आपके पाली राजस्थान में स्थापित की गई। इसमें किसकी मूर्ति है? जैनाचार्य विजय वल्लभ की मूर्ति है स्टैचू ऑफ पीस में, ठीक है। अगला हमारा है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की सत्तर फीट ऊंची प्रतिमा स्थापित की गई अभी हाल ही में, जिसको हम लोग स्टैचू ऑफ नॉलेज के नाम से जानते हैं। और ये कहाँ पे स्थापित की गई? तो ये लातूर महाराष्ट्र में स्थापित करी गई है। और कुछ दिन पहले जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा हनुमान जी की 108 फीट की प्रति, ऊंची प्रतिमा जो है कहाँ पे इसका उद्घाटन किया गया? तो इसका उद्घाटन मोरबी गुजरात में किया गया। ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता का उत्तर से दक्षिण तक विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? तो ये सिंधु घाटी सभ्यता आपकी कौन सी सभ्यता थी, ठीक है, ताम्रयुगीन संस्था या कांस्य युगीन या फिर लौह युगीन, ये आप लोग कमेंट करके बताना कि जो आपका सिंधु घाटी सभ्यता थी ये किस प्रकार की सभ्यता थी। अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि उत्तर से दक्षिण तक इसका विस्तार कहाँ है, तो उत्तर में जो है आपका कौन सा है? मांडा जम्मू कश्मीर, ठीक है, ये आपका नॉर्थ होता है। इधर आपका मांडा जम्मू कश्मीर सबसे उत्तरी जो है स्थल है सिंधु घाटी सभ्यता का। और सबसे दक्षिणी स्थल कौन सा है? तो वो है आपका दायमाबाद, जो कि कहाँ पे है? महाराष्ट्र में, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता का उत्तर से दक्षिण तक विस्तार। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सिंधु घाटी सभ्यता का पूर्व से पश्चिम तक विस्तार, यानी कि सबसे पूर्वी और कौन सा है, तो वो है आपका आलमगीरपुर, जो कि मेरठ में है, ठीक है। और किस नदी के किनारे है? हिंडन नदी के किनारे। फिर उसके बाद अगला जो है आपका पश्चिमी, सबसे पश्चिमी कौन सा है सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल, वो है आपका सुत कांगेडोर, जो कि कहाँ पे है? बलूचिस्तान में, ओके। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे कुछ महत्वपूर्ण पोर्टल्स के बारे में, जो कि जो है विभिन्न मंत्रालयों के द्वारा लॉन्च किए गए हैं। तो टेम्पल 360 पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो ये संस्कृति मंत्रालय ने लॉन्च किया है। और टेम्पल 360 पोर्टल में है क्या? तो इसमें जो है जो प्रमुख मंदिर हैं उनमें जो अनुष्ठान होते हैं उनको लाइव देखने के लिए टेम्पल 360 पोर्टल प्रारंभ किया गया। सेहत पहल किसके द्वारा प्रारंभ किया गया? तो सेहत पहल रक्षा मंत्रालय ने प्रारंभ की। जो आपके जो आपके सैनिकों के परिवार वाले हैं उनको टेलीमेडिसिन सेवाएं उपलब्ध कराने के लिए जो है इस सेहत पहल का प्रारंभ किया गया है। फास्टर और सुपेश पोर्टल का प्रारंभ किसके द्वारा किया गया? तो फास्टर और सुपेश पोर्टल का प्रारंभ किया गया है सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा, ठीक है। ये आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये दोनों जरूर याद रखिएगा। फास्टर और सुपेश किससे संबंधित है? तो ये सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित है। सुगम्य भारत पोर्टल का प्रारंभ किसके द्वारा किया गया? तो सुगम्य भारत पोर्टल सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा किया गया। अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री वर्तमान में कौन है, तो वो आप लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे, ठीक है।
ई डार पोर्टल क्या है? तो ई डार पोर्टल किसके द्वारा प्रारंभ किया गया? तो इसमें क्या है कि डिटेल्ड एक्सीडेंट रिपोर्ट, इसका फुल फॉर्म है ई डी ए आर का डिटेल्ड एक्सीडेंट रिपोर्ट, इसका फुल फॉर्म है। तो एक्सीडेंट और एक्सीडेंट किससे संबंधित है? तो सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय से संबंधित है, ठीक है। तो ये प्रारंभ किया गया आपके सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के द्वारा। और इसके मंत्री का नाम अगर मैं आपसे पूछ लूँ तो वो भी आप लोग कमेंट करेंगे, मुझे पता है, ठीक है। और अगर आप तक अभी तक आप वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा, ठीक है ना। वीडियो को आप शेयर भी कर देंगे ताकि अपने दोस्तों तक भी इसको आप पहुंचा सकें। अगला हमारा है इंडिया एलुमनी पोर्टल। तो इंडिया एलुमनी पोर्टल किससे संबंधित है? तो ये भारत सांस्कृतिक संबंध परिषद से संबंधित है। और इंडिया एलुमनी पोर्टल में जो है क्या है कि इसमें जो भारत में विदेशी नागरिक जो पढ़ चुके हैं उनसे सांस्कृतिक संबंध स्थापित करने के लिए भारत सांस्कृतिक संबंध परिषद ने जो है इंडिया एलुमनी पोर्टल की प्रारंभ स्थापना की है। और अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद की स्थापना कब की गई थी, तो ये आप लोग कमेंट करके बताना, ठीक, आपको बताया जा चुका है। प्रसारण सेवा पोर्टल किसने प्रारंभ किया गया? तो प्रसारण सेवा पोर्टल सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने प्रारंभ किया गया। इसमें क्या है कि एक सिंगल विंडो उपलब्ध कराई गई प्रसारण प्रसारण से संबंधित किसी भी जो है जानकारी के लिए या फिर कोई भी जो है सर्टिफिकेट प्राप्त करने के लिए, ठीक है, प्रसारण सेवा पोर्टल। अमानत पोर्टल किसने प्रारंभ किया? तो अमानत पोर्टल प्रारंभ किया गया है रेलवे सुरक्षा बल के द्वारा, यानी कि आरपीएफ के द्वारा। जैसे कि आपके यात्रा के दौरान अगर कोई सामान आपका खो जाता है तो उसको जो है इस पोर्टल पे उपलब्ध कराया जाएगा। नेक्स्ट हमारा है उत्सव पोर्टल। उत्सव पोर्टल आज़ादी के अमृत महोत्सव के लिए प्रारंभ किया गया, यानी कि आज़ादी के अमृत महोत्सव में आपका पचहत्तरवें वर्ष की वर्षगांठ में, आज़ादी के पचहत्तरवें वर्ष की वर्षगांठ में आपका आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है। और इसमें जितने भी कार्यक्रम आपके आयोजित होंगे, ठीक है ना, वो आपके कहाँ पे देखे जा सकते हैं? उत्सव पोर्टल पे। तो इसको किसने प्रारंभ किया गया? तो इसे प्रारंभ किया गया पर्यटन और संस्कृति मंत्रालय के द्वारा। स्वराज बिल्टी पोर्टल क्या है? तो अभी कुछ देर पहले आपको बताया गया था, विकलांगों को कौशल विकास करने और उनको नौकरी खोजने में मदद करने के लिए स्वराज बिल्टी पोर्टल स्टार्ट किया गया। किसके द्वारा? आईआईटी हैदराबाद के द्वारा। अगला हमारा है भारत व्यापार पोर्टल, इसको अभी हाल ही में प्रारंभ किया गया। भारत के निर्यातक और विदेशी क्रेताओं, यानी कि विदेश विदेश विदेशी जो खरीदार हैं वो भारत के निर्यातकों से जो है डायरेक्ट सामान को खरीद सकते हैं। किस पोर्टल के द्वारा? भारत व्यापार पोर्टल के द्वारा, ठीक है ना। और इसे किस मंत्रालय ने प्रारंभ किया? तो इसे प्रारंभ किया है वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय ने। अब अगला है, हम लोग पूछ लें कुछ भाषा से संबंधित जो है महत्वपूर्ण संविधान संशोधन को। भारत के मूल संविधान में अगर पूछ ली जाए कि कुल कितनी भाषाएँ थी, तो भारत के मूल संविधान में कुल चौदह भाषाएँ थी। और वर्तमान में भारत के संविधान में कुल कितनी भाषाएँ हैं? तो वर्तमान में कितनी हैं? तो वर्तमान में आपके जो है बाईस भाषाएँ हो गई हैं, ठीक है ना। यानी कि जब आपका संविधान बना था तब चौदह भाषाएँ थी और अब कितनी है वर्तमान में? वर्तमान में बाईस भाषाएँ हैं। और संविधान की किस अनुसूची में भाषाओं को शामिल किया गया है? तो ये जो बाईस भाषाएँ हैं ये कौन सी अनुसूची में हैं? तो याद रखना ये आठवीं अनुसूची में शामिल है ये बाईस भाषाएँ, ठीक। तो इसके बाद जो है पहले चौदह था, तो उसके बाद पंद्रहवीं भाषा कौन सी जोड़ी गई? तो पंद्रहवीं भाषा जोड़ी गई आपकी सिंधी भाषा, ठीक है, ये आपकी पंद्रहवीं भाषा थी।
इसको जो है किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया? तो इक्कीसवां संविधान संशोधन हुआ था 1967 में, उसके द्वारा जो है सिंधी भाषा को जोड़ा गया पंद्रहवीं भाषा के रूप में। उसके बाद सोलह, सत्रह, अट्ठारह यानी कि तीन भाषाओं को जोड़ा गया, नेपाली, मणिपुर, कोकड़ी, ठीक है। नेपाली, मणिपुर, कोकड़ी को किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया? तो इसे इकहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा जोड़ा गया, ठीक है। तो पंद्रहवीं भाषा आपकी सिंधी भाषा जोड़ी गई थी इक्कीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ के द्वारा। उसके बाद आपकी नेपाली, मणिपुर, कोकड़ी को जोड़ा गया तीन और भाषाओं को, तो कुल कितनी हो गई? अट्ठारह भाषाएं, ठीक। तो इसको इकहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया उन्नीस सौ बानवे में। उसके बाद जो है आपका बानवेवां संविधान संशोधन होता है कब? 2003 में, और इसमें चार भाषाओं को जोड़ा जाता है और कुल कितनी भाषाएं हो जाती हैं आपकी? बाईस भाषाएं। तो कौन कौन सी भाषाएं जोड़ी गई आपके बानवेवें संविधान संशोधन 2003 में? बोडो, डोगरी, मैथाली, संथाली और मैथिली, ठीक है ना। तो बोडो, डोगरी, संथाली और मैथिली, इन भाषाओं को जोड़ के फिर कुल बाईस भाषाएं हो जाती हैं। अब कुछ महत्वपूर्ण पुरस्कारों को देख लेते हैं जो कि अभी हाल ही में जो है प्रदान किए गए हैं। तो इकतीसवां सरस्वती सम्मान किसे प्रदान किया गया? तो इकतीसवां सरस्वती सम्मान है ये आपके रामदरस मिश्र को प्रदान किया गया। और कविता संग्रह, किस कविता संग्रह के लिए? तो इस कविता संग्रह के लिए मैं तो यहाँ हूँ, ठीक है ना। तो इनकी कविता संग्रह का नाम है मैं तो यहाँ हूँ, इसके लिए रामदरस मिश्र को इकतीसवां सरस्वती सम्मान दिया गया। एबेल पुरस्कार 2022 किसे प्रदान किया गया? तो एबेल पुरस्कार 2022 डेविड सुलिवन को प्रदान किया गया है। और एबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये मैथ के क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है। अगला हमारा है प्रित्जकर पुरस्कार। प्रित्जकर पुरस्कार 2022 किसके लिए दिया जाता है? तो ये तो दिया जाता है आपका वास्तुकला के क्षेत्र में, यानी कि आपके आर्ट आर्किटेक्चर के क्षेत्र में। और किसे दिया गया प्रित्जकर पुरस्कार? तो ये दिया गया फ्रांसिस केरे को, ठीक है। अगला हमारा है पुलित्जर पुरस्कार 2022। पुलित्जर पुरस्कार 2022 ये आपके फीचर फोटोग्राफी श्रेणी में दिया गया है चार भारतीयों को, दानिश सिद्दीकी को, अदनान अबीदी, सना इरशाद मट्टू और अमित दवे। वैसे पुलित्जर पुरस्कार जो है कई अलग अलग कैटेगरीज में दिए जाते हैं, लेकिन ये चार भारतीयों को जिसे मिला, इनको मिला है फीचर फोटोग्राफी श्रेणी में, ठीक है। तो फीचर फोटोग्राफी श्रेणी में दानिश सिद्दीकी, अदनान अबीदी, सदा इरशाद मट्टू और अमित दवे को प्रदान किया गया। इसके अलावा रामानुजन पुरस्कार अगर आपसे पूछ लिया जाए किसे प्रदान किया गया, तो रामानुजन पुरस्कार 2021 ये दिया गया नीना गुप्ता को। और ये भी किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये आपके मैथ के क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट हमारा है विश्व खाद्य पुरस्कार 2022, ये किसे दिया गया? तो ये आपके सिंथिया रोजेंजवेक को दिया गया, ठीक है ना। ये आपका कौन सा है? विश्व खाद्य पुरस्कार 2022। बोल्ट्जमैन पुरस्कार 2022 पहली बार किसी भारतीय को प्रदान किया गया और वो कौन है? तो वो हैं आपके दीपक धर, ठीक है। तो दीपक धर जो है ये बोल्ट्जमैन पदक पाने वाले पहले भारतीय जो है हैं। अगला हमारा है साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 अंग्रेजी भाषा के लिए किया किसे दिया गया? तो ये दिया गया था नमिता गोखले को, ठीक है, अंग्रेजी भाषा के लिए। और अगर आपका, और ये किसकी, किस रचना के लिए दिया गया था? तो थिंग्स टू लीव बिहाइंड, ठीक है ना, थिंग्स टू लीव बिहाइंड जो है इसके लिए नहीं दिया गया, ठीक।
और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि हिंदी भाषा के लिए किसे दिया गया, तो हिंदी भाषा के लिए दिया गया है दया प्रकाश सिन्हा को। और इनके किस नाटक के लिए दिया गया, तो सम्राट अशोक के लिए, ठीक है। तो साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 की बात हो रही है, हिंदी भाषा दया प्रकाश सिन्हा, अंग्रेजी भाषा Namita Gokhale. Royal gold medal अभी हाल ही में किसे दिया गया, तो बालकृष्ण दोषी को दिया गया। और बालकृष्ण दोषी जो है ये आपके एक क्या है, आर्किटेक्चर है, ठीक है, आर्किटेक्ट है, आर्किटेक्चर नहीं, आर्किटेक्ट हैं, यानी कि वास्तुकार हैं बालकृष्ण दोषी। इन्हें इंग्लैंड का ये पुरस्कार है रॉयल गोल्ड मेडल पुरस्कार 2022, इसे सम्मानित किया गया। टेम्पल्टन अवार्ड 2022 ये किसे दिया गया, तो फ्रैंक विलजेक को दिया गया, यानी कि साइंस के साथ आध्यात्म को भी जो है मिलाने वाले लोगों को ये पुरस्कार दिया जाता है। साइंस प्लस जो है आपका डिवोशन या फिर आध्यात्म होता है, ठीक है ना, उसको मिलाने के लिए आपका फ्रैंक विलजेक को टेम्पल्टन अवार्ड दिया गया। विटली गोल्ड अवार्ड 2022 किसे प्रदान किया गया, तो विटली गोल्ड अवार्ड दिया गया चारुदत्त मिश्र को। और क्यों दिया गया, तो हिम तेंदुआ के संरक्षण के लिए जो है, हिम तेंदुआ के संरक्षण के लिए ये आपका पुरस्कार दिया गया विटली गोल्ड अवार्ड किसे, चारुदत्त मिश्र को, ठीक है, 2022 के लिए। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 अभी हाल ही में प्रदान किया गया, तो ये किसे प्रदान किया गया, गीतांजलि श्री और डेजी रॉकवेल को, ठीक है। इन्हें सम्मिलित रूप से क्यों, क्योंकि गीतांजलि श्री ने लिखी थी आपकी रेत समाधि, और इसका जो है अनुवाद किसने किया था इंग्लिश में, तो ये किया था डेजी रॉकवेल ने, ठीक है ना। तो अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 किसे प्रदान किया गया, गीतांजलि श्री और डेजी रॉकवेल को। गीतांजलि श्री कहाँ से संबंधित हैं, तो उत्तर प्रदेश के मैनपुरी जिले से संबंधित हैं, ये भी आप याद रखना, ओके। नेक्स्ट हमारा है बांग्ला अकादमी पुरस्कार। तो पहली बार बांग्ला अकादमी पुरस्कार शुरू किए गए और पहला ही पुरस्कार किसे दिया गया, तो पहला ही पुरस्कार जो है दे दिया गया है ममता बनर्जी को। इनकी जो है एक पुस्तक थी जिसका नाम था कविता बिटान, ठीक है ना, कविता बिटान जो है इनकी एक पुस्तक थी, इसके लिए इन्हें दिया गया बांग्ला अकादमी पुरस्कार 2022। तो उम्मीद करता हूँ कि ये आज की class आपको अच्छी लगी होगी, तो आप वीडियो को लाइक करेंगे, अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कर देंगे इसे, ठीक है। वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।